ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके सामने पंचांग के अध्ययन की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आज की वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस चर्चा को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं, आज की वीडियो का शीर्षक क्या है, आइए देखते हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय पंचांग में करणों के गुण एवं स्वभाव। जी हाँ, आज हम इसी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि करणों के गुण एवं स्वभाव क्या हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक सूचना देना चाहते हैं कि हमारा एक चैनल और भी है जिसका नाम है हिंदू तीर्थ स्थल। उस चैनल पर हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख समुदाय के संपूर्ण तीर्थ स्थलों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। यदि आप उन तीर्थ स्थलों की जानकारी निरंतर प्राप्त करना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो को अब प्रारंभ करते हैं। सभी करणों के गुण एवं स्वभाव भिन्न भिन्न होते हैं। इन्हीं के आधार पर शुभ कार्य करने का निर्धारण भी किया जाता है। ग्यारह करण होते हैं और सभी करणों के गुण एवं स्वभाव भिन्न भिन्न होते हैं। एक दूसरे से कोई भी मैच नहीं करते हैं। सबके गुण और सबके स्वभाव अलग-अलग होते हैं। इन्हीं के आधार पर शुभ कार्य करने का निर्धारण भी किया जाता है। यदि आप कोई शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो ऐसे करण के साथ शुभ कार्य करना चाहिए जो शुभ फलदायक होंगे, जिनका स्वभाव अच्छा होगा, जिनका गुण अच्छा होगा। गर करण, गर चर करण है। इसका प्रतीक चिन्ह हाथी है। इसे प्रौढ़ माना गया है तथा इसकी अवस्था बैठी हुई मानी गई है। गर करण में जन्म लेने वाले जातक सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। जो भी जातक गर करण में जन्म ले लेते हैं उन्हें सामाजिक मान प्रतिष्ठा, मान सम्मान सब कुछ आसानी से प्राप्त होता है। सामान्यतः ऐसे जातक शांत स्वभाव के होते हैं, परंतु जब गुस्से में होते हैं तो किसी भी हद तक जा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, सामान्यतः तो यह शांत स्वभाव के होते हैं, तो इनके शांत स्वभाव को देखकर आप इन्हें शांत मत समझ लीजिएगा। जब गुस्सा आ गया ना तो क्या कर बैठेंगे आपको भी नहीं पता, उन्हें भी नहीं पता। गर करण में जन्म लेने वाले लोग जीवन में कर्मवादी होते हैं। गर करण वाले जातक जीवन में कर्मवादी होते हैं, अर्थात कर्म करना जानते हैं, कार्य करना जानते हैं, कार्य के प्रति ईमानदार होते हैं। अपने जीवन काल में कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं।
भाग्य को कम मानते हैं। यह बात ध्यान रखिएगा कि ऐसे लोग भाग्य को कम मानते हैं, कर्म को ज़्यादा मानते हैं। तो अपने जीवन काल में कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं। गीता में भी यही कहा गया है कि कर्म ही प्रधान है, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, भगवान को जो समझ में आएगा वो देंगे। तो ऐसे जातक भी कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं, काम करते रहो, फल की चिंता मत करो। कृषि एवं भूमि से जुड़ी वस्तुओं के व्यापार से लाभ प्राप्त करते हैं। खेती किसानी से लाभ प्राप्त कर लेंगे। भूमि से जुड़ी वस्तुओं के व्यापार से, भूमि से जुड़ी हुई वस्तु क्या होती है? खनिज पदार्थ हो सकता है, अनाज हो सकता है, इस तरह के व्यापार से ये लोग लाभ प्राप्त करते हैं। साथ ही साथ कृषि से संबंधित कार्यों में भी इन्हें लाभ प्राप्त होता है। अपने जीवन में सभी प्रकार की अभिलाषाओं को अपने श्रम से पूर्ण करने में सक्षम होते हैं। इनके जीवन में जो भी अभिलाषाएं होती हैं, जो भी इच्छाएं होती हैं, अपने श्रम से, अपने मेहनत से, अपने परिश्रम से पूर्ण करने में सक्षम होते हैं। जो भी इनको इच्छा होती है कि यह हमारे पास होना चाहिए, उसके लिए भरपूर प्रयास करते हैं, उसके लिए परिश्रम करते हैं, मेहनत करते हैं और उसे प्राप्त करने में पूर्ण सक्षम होते हैं, अर्थात उस अभिलाषा को पूर्ण अवश्य करते हैं। श्रम एवं वैज्ञानिक सोच इनके प्रमुख जीवन सिद्धांत होते हैं। मेहनत करना, परिश्रम करना और दूसरा वैज्ञानिक सोच, मतलब इनका सोच बहुत अलग सा होगा, सामान्य सोच से ऊपर उठ करके होगा, वैज्ञानिक सोच होगा। और यही दोनों इनके जीवन के सिद्धांत होते हैं। कुछ नया करने की सोचेंगे, सदैव इनके मन में कोई न कोई कल्पना उत्पन्न होती रहेगी और उस कल्पना को साकार करने के लिए मेहनत भी करते हैं, परिश्रम भी करते हैं। इसलिए श्रम एवं वैज्ञानिक सोच इनके जीवन का प्रमुख सिद्धांत हो जाता है। गर करण में जन्मे जातक अपने जीवन काल में अधिकांशतः अपने परिवार से दूर रहकर जीवन व्यतीत करते हैं। सीधी सी बात है, मेहनती होते हैं। कहीं पता चला व्यापार के लिए निकल गए तो बहुत लंबे समय तक के लिए निकल गए। कभी-कभी यह स्थिति होती है कि नौकरी पेशे में आ गए, नौकरी पेशे में ट्रांसफ़र हो रहा है, इधर हो रहा है, उधर हो रहा है, माँ बाप गांव में पड़े हुए हैं, जो पुश्तैनी मकान है वहाँ पर माँ बाप हैं, परिवार वाले हैं, लेकिन ये ट्रांसफ़र के चक्कर में कभी इस शहर कभी उस शहर घूम रहे हैं। यही बात होती है कि परिवार से दूर रहकर जीवन व्यतीत करते हैं। गर करण में जन्म लेने वाले जातक यांत्रिकी एवं गणित का ज्ञान रखते हैं। गर करण में जो भी जातक जन्म लिए हुए हैं उनके दिमाग में यांत्रिकी एवं गणित का बहुत बड़ा खजाना होता है भैया। यांत्रिकी एवं गणित का ज्ञान सर्वश्रेष्ठ होता है। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने गर करण के गुण एवं स्वभाव के बारे में जानकारी प्रस्तुत की गई। अगले वीडियो में वणिज करण के बारे में संपूर्ण जानकारी आपके सामने प्रस्तुत की जाएगी। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आज की यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि सभी लोगों को गर करण के गुण एवं स्वभाव के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। अंत में अपने चैनल के पुराने दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हुए नए दर्शकों से अनुरोध करना चाहता हूं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी हमारे चैनल पर कोई भी ज्ञानवर्धक जानकारी उपलब्ध कराई जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।